मेरे प्यारे देश्वासियों, इस बार 26 जन्वरी की परेड बहुत ही अधभूत रही, लेकिन सबसे ज़्यादा चर्चा परेड में विमेन पावर को देख कर हुई. जब करतव्य पर्थ पर केंद्रिय सुरक्षा बनों और दिल्ली पुलिस की महिला टुकडियों ने कदमताल सुरू किया, तो सभी गर्व से भर उठे. महिला बेंड का मार देखकर, उनका जबर्देस तानमिल देखकर, देश विदेश में लोग जूम उठे. इस बार परेड में मार्च करने वाले बीस दस्तों में से ग्यारा दस्ते महिलाओं के ही थे. हमने देखा कि जो जांकी निकली, उसमें भी सभी महिला कलाकारी थी, जो सांस्कृतिक कारकम ही है, उसमें भी करीब डेड़ हजार बेटियों ने हिस्सा लिया था. कई महिला कलाकार, संख, नादस्वरम और नागदा जैसे भारतिय संगीत बाध्ययंत्र बजा रही थी. डियार्डियों ने जो जांकी निकाली, उसने भी सभी का ध्यान खीचा. उसमें दिखाया गया कि कैसे नारी शक्ती, जल, थल, नव, साइबर और स्पेस हरक्षेत्र में देश की सुरक्षा कर रही है. 21 संदी का भारत ऐसे ही विमेन लेड डेवलोपमेंट के मंत्र के साथ आगे बढ़ रहा है. साथियों, आपने कुछ दिन पहले ही अर्जुन एवर्ड समहरों को भी देखा होगा. इसमें राश्पती भवन में देश के कई होनहार खिलाडियों और एथलीटों को सम्मानित किया गया है. यहां भी जिस एक बात ने लोगों का खुब ध्यान खीचा, वो थी अर्जुन पुरस्कार पाने वाली बेटिया और उनकी लाइब जर्नीज. इस बार तेरा विमें एथलीट्स को अर्जुन एवार्ड से सम्मानित किया गया है. इन विमें एथलीट्स ने अनेकों बड़े टोर्नामेंटों में हिस्सा लिया और भारत का पर्चम लहराया. शारिरिक चुनोतिया, आर्थिक चुनोतिया, इन साहसी और टैलेंटेड खिलाडियों के आगे टिक नहीं पाई. बदलते हुए भारत में हर छेत्रे महमरी बेटिया, देश की महलाएं कमाल करके दिखा रही है. एक और छेत्र है, जहां महलाओं ने अपना पर्चम लहराया है, वो है सेल्फ हेल्फ ग्रूप. आज विमन सेल्फ हेल्फ ग्रूप की देश में संख्या भी बड़ी हैं, और उनके काम करने के दाइरे का भी बहुत विस्तार हुआ है. वो दिन दूर नहीं, जब आपको गाउं गाउं में खेतों में नमो ड्रोन दीदियां, ड्रोन के माद्यम से खेती में मदद करती हुई दिखाई देगी. मुझे यूपी के बहराईच में स्थानिये चीजों के उप्योग से बायो फर्टिलाइजर और बायो पेस्टिसाइड तैयार करने वाली महिलाओं के बारे में पता चलाूं। सेल्फ हेल्फ गुरुप से जुड़ी नीविया बेगमपूर गाउं की महलाएं, काय के गोबर, नीम की पत्तियां और कई तरह के आउसद्य पौधों को मिलाकर बायो फर्टिलाइजर तैयार करती हैं। इसी तरह ये महलाएं अद्रक, लसून, प्याज और मिर्च का पेस्ट बनाकर और्गेनिक पेस्टिसाइड भी तैयार करती हैं। इन महिलाओंने मिलकर उन्नती जैविक इकाई नाम का एक संगठन बनाया है। ये संगठन बायो फर्टिस को तैयार करने में इन महिलाओं की मदद करता है। इनके द्वारा बनाये गए बायो फर्टिलाइजर और बायो पेस्टिसाइड्स की मांग भी लगातार बढ़ रही है। आज आसपास के गाउं के छे हजार से ज़्यादा किसान इनसे बायो प्रोड़क्त खरीद रहे हैं। इससे सेल्फ हेल्प ग्रुप से जुड़ी इन महलाओं की आयबड़ी हैं और उनकी आर्थिक स्थिती भी बहतर हुई है।